तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। मेरा नाम है अतुल शुक्ला और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए Delhi Police constable 2023 20 November 2nd Shift का Exam Analysis. इससे पहले भी हम आज सुबह वाली फर्स्ट शिफ्ट का Exam Analysis करा चुके हैं, उसको भी आपको जरूर देख करके जाना है। आपका भी अगली किसी शिफ्ट में एग्जाम है तो आप अपने प्रश्नों को seven zero five two five four seven double zero three पर अपने नाम के साथ में जरूर से जरूर सेंड कीजिएगा। इस शिफ्ट के जो प्रश्न है वो राकेश सोनी जी ने और सोनू पाल जो कि उत्तर प्रदेश के निवासी हैं, इन दोनों लोगों ने भेजे हैं। आप दोनों लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए शुरुआत करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए और लगातार Exam Analysis देखने के लिए सबसे पहले सबसे सटीक अ-, अगर आप Exam Analysis देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम GK gs current affair, फिर आपको कंप्यूटर, उसके बाद में रीजनिंग और उसके बाद में मैथ के प्रश्नों के बारे में आपको हम बताने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है, my country my life पुस्तक के लेखक कौन है? तो लाल कृष्ण आडवाणी जी के द्वारा my country my life पुस्तक लिखी गई थी। ठीक है, अब ये लाल कृष्ण आडवाणी वाली पुस्तक पूछी गई, पहले भी ये एसएससी में पूछा जा चुका है और जब एसएससी जीडी में यह प्रश्न पूछा गया था तो इसके साथ में तीन और पुस्तकें जो है अगली अगली शिफ्ट में पूछी गई थी। तो वो तीनों पुस्तकें देख लीजिए, क्योंकि ये एसएससी का ही ट्रेंड पकड़ रही है Delhi Police, तो हो सकता है ये पुस्तकें आपसे आगे पूछी जाएं। लाल कृष्ण आडवाणी की my country my life है। उसके बाद ममता बनर्जी की है माई अनफॉरगेटेबल, ये ममता बनर्जी की पुस्तक है, इसको भी आपको देखकर जाना, अगली किसी शिफ्ट पे देखने को मिलेगा। उसके बाद राघव बहल की एक पुस्तक है सुपर पावर, ये भी पूछी जा चुकी है एसएससी जीडी में। इसके बाद में एक और पुस्तक है दमन सिंह की पुस्तक है स्ट्रिक्टली पर्सनल, ये पुस्तक भी आपकी पूछी गई। ये चारों पुस्तक आप देख करके जाइएगा, अगली किसी भी शिफ्ट में आपको देखने को मिल सकती हैं। और ये एक, एक नंबर आपके प्लस के होंगे अगर ये पुस्तकें आपसे पूछ ली गई, क्योंकि ये पुस्तकें हर किसी को नहीं याद होती हैं। ठीक है, और हमारी यही स्पेशलिटी कि हम जो क्वेश्चन पढ़ाते हैं उसके, उसके बारे में अतिरिक्त जानकारी भी आपको देते हैं, जिससे कि वहाँ से अगर प्रश्न पूछे जाए तो उसका भी आप जवाब आसानी से दे सकें। चलिए अगला प्रश्न है, अर्जुन ध्रुवे को अभी पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है, वे किस राज्य के निवासी हैं अर्जुन ध्रुवे? तो ये डिंडोरी मध्य प्रदेश के निवासी हैं अर्जुन ध्रुवे। इन्हें अभी हाल ही में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। देखिए तो मध्य प्रदेश के आदिवासी बहुल डिंडोरी जिले के लोक कलाकार और सेवानिवृत्त शिक्षक अर्जुन सिंह ध्रुवे को पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब ये एमपी जीके का भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो ये आपके एमपी के एग्जाम में भी आगे पूछा जाएगा, इसको स्टार मार्क कर लीजिएगा। तो डिंडोरी के निवासी अर्जुन ध्रुवे को अभी हाल ही में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, तानसेन को मियां की उपाधि किसके द्वारा दी गई थी? सही आंसर आपका सम्राट महान अकबर के द्वारा हो जाएगा। सम्राट अकबर के द्वारा तानसेन को मियां की उपाधि दी गई थी। देखिए तो तानसेन सम्राट अकबर के दरबार के नवरत्नों में से एक थे और अकबर ने ही उन्हें सम्मान के तौर पर मियां की उपाधि दी थी। ठीक है, अब तानसेन का जो ओरिजिनल नाम है वो क्या था, ये कई बार पूछा गया, तो रामतनु पांडे। क्या नाम था इनका? रामतनु पांडे जो है वो इनका ओरिजिनल नाम था, आपको याद रखना है। तानसेन का जो ओरिजिनल नाम था वो रामतनु पांडे था, ये आपको याद रखना है, आगे आपसे पूछा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, एक योजना पूछ ली गई है, सुबह वाली शिफ्ट में योजनाएं नहीं पूछी गई थी, इस शिफ्ट में आपसे योजना पूछी है। संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना का शुभारंभ कब हुआ था? तो दो हज़ार एक में संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना का शुभारंभ हुआ था। चलिए पूरी जानकारी आपको देते हैं। देखिए तो संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना वर्ष 2001 में शुरू की गई थी। संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना का फरवरी 2006 से N R I E G S में इसका जो है विलय कर दिया गया है। तो दो ऑप्शन अगर आपको दिए गए हैं, 2006 भी दिया है, 2001 दिया है, तो सही आंसर आपका 2001 ही माना जाएगा, ठीक है। और अगर 2001 नहीं दिया है, 2006 दिया है, तो आपको 2006 पर टिक करके आना है। इसका उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में टिकाऊ सामुदायिक संपत्ति के निर्माण के साथ साथ अतिरिक्त मजदूरी, रोजगार और खाद्य सुरक्षा प्रदान करना, यह इसका मुख्य उद्देश्य है। चलिए वीडियो को लाइक जरूर कर देना और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि यह वीडियो आपको कैसी लगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की पहली मीटिंग कब हुई थी? तो जब भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना हुई थी उसी दिन इसकी पहली मीटिंग हुई थी। तो 17 अक्टूबर 1920 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हालांकि ऑप्शन में एग्जैक्ट डेट नहीं दी थी, 1920, 1925 ऐसे दिया था, तो 1920 इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाने वाला है। देखिए तो माकपा के दावे के अनुसार भारत की सबसे पुरानी कम्युनिस्ट पार्टी का गठन 17 अक्टूबर 1920 को कम्युनिस्ट इंटरनेशनल की दूसरी कांग्रेस के तुरंत बाद हुआ था, ठीक है। तो जो कम्युनिस्ट पार्टी है सबसे पुरानी है, उसका गठन कब हुआ था? 17 अक्टूबर 1920 को हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला देखिए, आकस्मिकता निधि का वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया है? तो अनुच्छेद दो सौ सड़सठ में आकस्मिकता निधि जो है उसका वर्णन किया गया है। देखिए आकस्मिकता निधि की बात करते हैं तो संविधान के अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के अनुसार संसद को एक निधि स्थापित करने की शक्ति दी गई है। इस निधि को भारत की आकस्मिक निधि कहा जाता है, ठीक है। स्थापित कौन करेगा? तो संसद के द्वारा इसकी स्थापना की जाएगी। अनुच्छेद दो सौ सड़सठ में यह बताया गया है। एक पर्सन, एक मतलब एक तरह से कह सकते हैं एक ट्रेंड यहाँ पर चल रहा है, वो ट्रेंड क्या है वो हमने पकड़ लिया है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको हम बताएंगे अगर जिसका भी आगे एग्जाम है उनको क्या क्या पढ़ करके किस किस चीज़ की तैयारी करके आपको जाना है। ये दो दिन की छुट्टी के बाद में कुछ परिवर्तन यहाँ पर देखने को मिले हैं, ठीक है। थोड़ा सा ट्रेंड यहाँ पर चेंज हुआ है एसएससी Delhi Police का। देखिए 1916 का कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पर हुआ था? सही आंसर आपका हो जाएगा लखनऊ में। 1916 का जो कांग्रेस का अधिवेशन है वो लखनऊ में आयोजित किया गया था। इसके अध्यक्ष कौन थे आगे पूछा जा सकता है। तो अंबिका चरण मजूमदार जो है नरम विचारों के राजनेता थे, वे 1916 की लखनऊ कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे। इसी अधिवेशन में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में समझौता हुआ था। महत्वपूर्ण प्रश्न है, 1907 में आपको पता है नरम दल और गरम दल के बीच में फूट पड़ गई थी, जो कि सूरत फूट के नाम से जाना जाता है। 1916 में इन दोनों का पैचअप हो गया था, ठीक है। इसके साथ साथ में कांग्रेस और मुस्लिम लीग का भी समझौता इसी जो है आपके अधिवेशन हुआ था, लखनऊ अधिवेशन 1916 में, जिसके अध्यक्ष पूछे जा सकते हैं अंबिका चरण मजूमदार ने इसकी अध्यक्षता की थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रपति के चुनाव संबंधी विवाद का निपटारा कौन करता है? तो सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा राष्ट्रपति के चुनाव संबंधी विवादों का निपटारा किया जाता है। देखिए कौन से अनुच्छेद में ऐसा बताया गया है, तो भारत के राष्ट्रपति के चुनाव को लेकर के सर्वोच्च न्यायालय जो है वो विवादों को सुलझाएगा। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का कोई भी चुनाव का विवाद होगा तो सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा उसको सुलझाया जाएगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद इकहत्तर राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के चुनाव के संबंध में या उससे उत्पन्न सभी संदेहों और विवादों की सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जांच की जाएगी और निर्णय लिया जाएगा। अनुच्छेद इकहत्तर यह बताता है कि राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के बीच में कोई भी आपका चुनाव के संबंधित कोई भी परेशानी होती है तो उसका निपटारा सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा किया जाएगा, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, राउरकेला उद्योग संयंत्र किसकी मदद से बना था? तो जर्मनी के सहयोग से राउरकेला उद्योग संयंत्र की स्थापना की गई थी। कहाँ पर है, आइए देख लेते हैं। राउरकेला इस्पात कारखाना भारत में सार्वजनिक क्षेत्र का पहला एकीकृत इस्पात कारखाना, ठीक है, क्योंकि यह पहला एकीकृत इस्पात कारखाना इसके लिए आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। दस लाख टन स्थापित क्षमता का यह कारखाना जर्मनी के सहयोग से स्थापित किया गया था। किसके सहयोग से? तो जर्मनी के सहयोग से यह स्थापित किया गया था, यह भी आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। संचित निधि से धन निकालने के लिए किसकी अनुमति की आवश्यकता होती है? तो संसद की अनुमति के द्वारा ही आप संचित निधि से धन निकाल सकते हैं। देखिए संविधान के अनुच्छेद 114 के अनुसार, ये सारे आर्टिकल आपको याद रखने हैं क्योंकि आर्टिकल सबसे ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। अनुच्छेद 114 के अनुसार सरकार केवल संसद की सहमति से संचित निधि से धन निकाल सकती है। विनियोग विधेयक सरकार को वित्तीय वर्ष के दौरान खर्चों को कवर करने के लिए भारत की संचित निधि से पैसा निकालने का अधिकार देता है। सरकार को अगर, अ, मतलब जरूरत पड़ रही है इमरजेंसी में तो वह संचित निधि से धन निकाल सकती है, लेकिन संसद की सहमति से ही यह धन निकाल पाएगी। ये अनुच्छेद 114 में बताया है। अगला प्रश्न देखिए, हमने आपसे कहा था मौलिक कर्तव्यों से लगातार प्रश्न पूछा जा रहा है। आज सुबह मौलिक कर्तव्यों के बारे में फर्स्ट शिफ्ट में सारी जानकारी दी थी, जो सुबह वाली वीडियो देखकर गया होगा उसके लिए यहाँ पर प्लस दो नंबर हो गए होंगे, क्योंकि दो से तीन प्रश्न इस शिफ्ट में सुबह वाली शिफ्ट से रिपीट हुए हैं। तो इसमें हमने आपको सुबह वाली शिफ्ट में बताया था सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था। देखिए इस शिफ्ट में प्रश्न पूछ लिया गया है। इस शिफ्ट देखिए, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों को स्वीकार करते हुए सरकार ने संविधान में एक अलग अनुच्छेद इक्यावन ए शामिल किया और इसमें दस मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया। हालांकि सरदार स्वर्ण सिंह समिति ने केवल आठ मौलिक कर्तव्यों को शामिल करने के सुझाव दिया था, परंतु बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा दस मूल कर्तव्य इसमें शामिल किए गए थे। ये कई बार पूछा गया है, जब एग्जाम को कठिन बनाते हैं तो पूछते हैं कि सरदार स्वर्ण सिंह समिति के द्वारा कितने मौलिक कर्तव्यों को जोड़ने के लिए बोला गया था। आठ को जोड़ने के लिए बोला गया था, लेकिन दस को जोड़ा गया था। ठीक है, कौन से संविधान संशोधन? बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा इसको जोड़ा गया था दस मौलिक कर्तव्यों को। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्तमान में ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं जिनके बारे में सुबह वाली वीडियो में हमने आपको बताया था, फर्स्ट शिफ्ट में यह क्वेश्चन आया था। हरिकेन नामक तूफान किस महासागर में आता है? सही आंसर आपका हो जाएगा अटलांटिक महासागर में हरिकेन नामक तूफान आता है। या तो आपको अटलांटिक महासागर दिया होगा या फिर पूर्वी प्रशांत सागर दिया गया होगा। देखिए हरिकेन जो है वो पूर्वोत्तर प्रशांत सागर में पाए जाते हैं, जहां से आपका अटलांटिक महासागर की शुरुआत हो जाती है। तो अटलांटिक महासागर और पूर्वोत्तर प्रशांत, इन दोनों जगह पर यह तूफान आते हैं। यह एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात है जो अटलांटिक महासागर में आता है। एक तूफान उत्तर पश्चिमी प्रशांत महासागर में आता है और एक चक्रवात दक्षिण प्रशांत महासागर में आता है। ठीक है, तो या तो आपको दक्षिणी प्रशांत महासागर दिया गया होगा या फिर आपको अटलांटिक महासागर दिया गया हो, दोनों में से जो भी दिया गया हो वही आपका आंसर हो जाएगा। एक प्रश्न बता रहे हैं ज्वार भाटा से भी पूछा गया था, वो एग्जैक्ट प्रश्न हमको समझ में नहीं आया है कि ज्वार भाटा से कौन सा प्रश्न पूछा गया था।
आ, हो सकता है यह पूछा गया कि ज्वार भाटा किसकी वजह से आता है, तो चंद्रमा की कलाओं की वजह से आता है। चंद्रमा का जब मतलब कि जैसे चंद्रमा कभी पूर्ण उदय हो जाता है, कभी कम उदय होता है, जितनी दूरी घटती बढ़ती रहती है उसके आधार पर ज्वार भाटा आता है। तो ज्वार भाटा पर जो है चंद्रमा का प्रभाव पड़ता है, ये आपको याद रखना है। ऐसा ही कुछ क्वेश्चन पूछा गया होगा। चलिए कंप्यूटर की ओर बढ़ें तो M S Excel three sixty five से तीन प्रश्न पूछे गए हैं। इंटरनेट से आपका एक प्रश्न पूछा है, एम एस वर्ड से दो प्रश्न हैं, शॉर्टकट की से आपके दो प्रश्न हैं और दो प्रश्न आज आपके ईमेल के पूछे गए हैं। तो पांच टॉपिक्स को यहाँ पर कवर किया गया है। सुबह तीन टॉपिक से ही प्रश्न आ गया था, सारे दस प्रश्न लगी। इस बार सारे के सारे दस प्रश्न पाँच टॉपिकों में अलग अलग टॉपिकों में आए हैं। ठीक है, तो ज़्यादा कठिन नहीं आ रहा है, थोड़ा सा आपको इन पाँच टॉपिकों को ध्यान करके जाना है। शुरू से लास्ट तक इन्हीं पाँच टॉपिकों से प्रश्न लगातार पूछे जा रहे हैं। ठीक है, चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न अगला देखते हैं। तो भाई मैथ की बात कर लेते हैं तो शंकु से आपका एक प्रश्न पूछा गया है, प्रॉफिट लॉस से एक ही प्रश्न आया है, एलसीएम एचसीएफ से दो प्रश्न आए हैं, नंबर सिस्टम से कोई प्रश्न नहीं है, सिंपल इंटरेस्ट से एक प्रश्न है, एक प्रश्न आपका कंपाउंड इंटरेस्ट से पूछा है, दो प्रश्न डिस्काउंट के, टाइम एंड वर्क का एक प्रश्न, दो प्रश्न मेंसुरेशन से आए हैं और दो प्रश्न आपके परसेंटेज के आए हैं और एवरेज से भी दो प्रश्न यहाँ पर देखने को मिले हैं। हालांकि एवरेज को मिक्स करके पूछा गया रेशियो के साथ में। ठीक है, चलिए रीजनिंग की बात कर लेते हैं। तो रीजनिंग में डाइस के दो प्रश्न हैं, दो प्रश्न आपके सीरीज के पूछे गए हैं, एक प्रश्न सिटिंग अरेंजमेंट का छह लोगों को बैठाने वाला, दो प्रश्न मिरर इमेज के हैं। पेपर कटिंग फोल्डिंग से सबसे ज़्यादा प्रश्न सुबह वाली में भी आए थे, सुबह पांच प्रश्न थे और इस शिफ्ट में चार प्रश्न पेपर कटिंग फोल्डिंग से पूछे जा रहे हैं। तो ये नॉन वर्बल की थोड़ी सी मात्रा बढ़ रही है Delhi Police के एग्जाम में। उसके बाद पेपर कटिंग के बाद में बात करते हैं फिगर काउंटिंग का एक वही ट्राइंगल वाला पूछा जा रहा है, एम्बेडेड फिगर के दो प्रश्न हैं, मैथमेटिकल ऑपरेशन के दो प्रश्न, नेक्स्ट आकृति कौन सी होगी उसके तीन प्रश्न लगभग पूछे जा रहे हैं, कोडिंग डिकोडिंग के दो प्रश्न और एक प्रश्न आपका लगातार कथन निष्कर्ष का पूछा जा रहा है। ये आपका रीजनिंग का पूरा पैटर्न हो गया। ठीक है, चलिए अब आपको हम बता दें अगर आपका अगली किसी भी शिफ्ट में एग्जाम है तो आपको क्या क्या पढ़ के जाना है। सबसे पहले आपको हिस्ट्री अच्छे से पढ़ करके जाइए। हालांकि हिस्ट्री के क्वेश्चन हमको इस शिफ्ट में नहीं मिले हैं, लेकिन हिस्ट्री के अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। पॉलिटी के आपको अच्छे से सारे आर्टिकल देख करके जाने हैं, जितने भी महत्वपूर्ण आर्टिकल हैं उनको आप अच्छे से पढ़ करके जाइए, वहाँ से आपका पॉलिटी वाला काम हो जाएगा। करंट अफेयर पर ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है, एक दो प्रश्न ही करंट अफेयर से पूछे जा रहे हैं और एक दो प्रश्न ही आपके योजनाओं से पूछे जा रहे हैं। ठीक है, साइंस पर कोई खास आपको ध्यान देना नहीं है, एक आध प्रश्न कभी कभी पूछ ले रहा है। मेन जो है आपके हिस्ट्री को कवर किया है, पॉलिटी को कवर किया है और आपका स्टैटिक जीके से जो है आपके प्रश्न ज़्यादातर पूछे जा रहे हैं। ठीक है, चलिए अगली शिफ्ट आपकी तीन थर्ड शिफ्ट जो है वो जैसे छूटेगी हम आपका पूरा डिटेल में एग्जाम एनालिसिस लेकर के आ जाएंगे, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। लगातार एग्जाम एनालिसिस लास्ट तक हम आपका करवाने वाले हैं। इसके बाद में एसएससी जीडी का भी हम आपका एग्जाम एनालिसिस इसी तरह से लेकर के आएंगे। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ में हमारा Telegram ग्रुप है, इसको ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर आपको राकेश यादव सर के क्लास नोट्स फ्री में मिल जाएंगे पीडीएफ फॉर्म में। नीतू मैम की जो नई बुक आई है इंग्लिश की वो आपको फ्री मिल जाएगी। आदित्य रंजन सर के नोट्स फ्री में मिल जाएंगे।
आदित्य पटेल सर की फार्मूला बुक मिल जाएगी, राकेश यादव सर की फार्मूला बुक, आपको सब कुछ यहाँ पर फ्री में पीडीएफ के तौर पर मिल जाएगा। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहाँ से आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा हमारा एक और Telegram चैनल है Success Junction के नाम से, जहाँ पर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चौबीस घंटे बाद मिल जाएगी, तो वहाँ से आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है और Whatsup चैनल की भी लिंक दी गई है, तो तीनों को आपको आराम से ज्वाइन कर लेना है। अगर आपका लंबा टारगेट है एसएससी जीडी तक की आप लगातार तैयारी फ्री में करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं थर्ड शिफ्ट के Exam Analysis में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।